हेलो स्टूडेंट, सेकंड क्लास है आप सभी की हिंदी की, जिसमें कि हमने फर्स्ट क्लास में विलोम शब्द का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट किया था। आज सेकंड पार्ट है, इसको यहाँ पे जो है देखते हैं। तो उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड अगर आपने वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए, लाइक कीजिए एंड कोई कमेंट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये क्लास आपकी जो है सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी, और सबसे ज़्यादा जो है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, जिसकी एग्जाम डेट जो है 2023 की 11 फरवरी 2024 में जो एग्जाम कंडक्ट होगा, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज हमारी जो सेकंड क्लास है इसमें कंप्लीट करेंगे विलोम शब्द। फर्स्ट लेक्चर विलोम शब्द का हो चुका था। विलोम शब्द में नैसर्गिक का विलोम होता है, नैसर्गिक का विलोम जो होता है वो कृत्रिम होता है। ऑप्शन डी सही विकल्प है। उत्तर प्रदेश उपनिरीक्षक 2001 यूपी पुलिस में पूछा गया ये क्वेश्चन था। यहाँ पे एक काफ़ी खास बात यह है कि जितने भी क्वेश्चन हैं उन सबके जो है साइड से डेट, एग्जाम की जो है डेट यहाँ पे लिखी हुई है, जिससे कि आपको कंफर्म हो ये जो क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर में पूछा गया है किसी भी एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्येष्ठ मास में निर्जला एकादशी का व्रत बहुत कठिन होता है, तो ज्येष्ठ का जो है इसमें विलोम हो जाएगा ऑप्शन डी कनिष्ठ। ज्येष्ठ का विलोम कनिष्ठ हो जाएगा। साथ ही साथ बर्तनी भी आप देखते चलिए, बर्तनी शुद्ध भी एक चैप्टर है इसमें। कर्कश स्वभाव की दीप्ति की मित्रता, तो इसमें जो है डैश स्वभाव की अनीता से बहुत पुरानी है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन ए कोमल। निष्कलसु का विलोम शब्द है, निष्कलसु का विलोम शब्द होता है कलसु, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से विलोम शब्दों का कौन सा एक युग्म गलत है? तो गलत युग्म जो है ऑप्शन सी और जो डी है दोनों ही इसमें गलत है। कटु का तिक्त नहीं होता है और पाश्चात्य का प्राच्य भी नहीं होता है। निषिद्ध का विलोम शब्द विहित होता है, वक्र का ऋजु होता है, कटु का मृदु या मधुर होता है, पाश्चात्य का पौवारत्य होता है, मधुर का तिक्त होता है। कृतज्ञ का विलोम होगा, कृतज्ञ का विलोम जो है कृतघ्न हो जाएगा। निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित शब्दों के विलोम के लिए चार शब्द जो है दिए गए हैं, उचित विलोम छांटकर उसे चिन्हित कीजिए। तो लंबी योग साधना से उसका ओजस्वी चेहरा देखने देखते ही बनता था, तो ओजस्वी का विलोम जो हो जाएगा वो हो जाएगा कांतिहीन, ऑप्शन सी। ओजस्वी का विलोम कांतिहीन या निस्तेज होता है, जबकि मलिन पवित्र का विलोम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन्मार्ग शब्द का विलोम होगा, सन्मार्ग का विलोम जो है कुमार्ग होता है। प्राकृतिक शब्द का विलोम शब्द जो होता है वो होता है कृत्रिम। यूकेपीसीएस एई एग्जाम में पूछा गया था। नैसर्गिक का विलोम अभी बताया था कृत्रिम होता है।
नैसर्गिक का विलोम कृत्रिम होता है, प्राकृतिक का विलोम अप्राकृतिक या कृत्रिम होता है, प्राचीन का विलोम जो होता है नवीन या अर्वाचीन होता है। पुष्ट शब्द का विलोम होगा, पुष्ट शब्द के लिए विलोम जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए क्षीण। पुष्ट का विलोम क्षीण होता है। पुष्ट शब्द का विलोम क्षीण होता है, जबकि प्राकृतिक का विलोम कृत्रिम, पुरस्कार का विलोम दंड एवं दुष्ट का विलोम जो है सज्जन होता है। उथला शब्द का विलोम होता है, उथला का विलोम गहरा होता है। विराट का विलोम शब्द है, विराट का विलोम जो होता है क्षुद्र होता है। जोड़ का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द होगा घटाव। भूगोल का विपरीतार्थक शब्द होगा खगोल। जड़ का विलोम होगा चेतन। छिचला शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? गहरा। उसके बाद यहाँ पे जड़ का चेतन, जल का थल होता है, मूर्ख का पंडित होता है। सुप्त का विरुद्धार्थी शब्द क्या होगा? सुप्त का जो है हो जाएगा जागृत। चप्पल का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? चपल, चप्पल, चप्पल नहीं, चपल का विलोम शब्द क्या होगा? चपल का हो जाएगा गंभीर। तो चपल का विलोम शब्द है वो गंभीर। नेक्स्ट है प्रमुख का विलोम शब्द क्या होगा? प्रमुख का विलोम होगा गौड़। निम्नलिखित में से कौन सा विपरीतार्थक युग्म सही सुमेलित है? तो ऑप्शन बी औरस। औरस का विलोम जो है जारस हो जाएगा। औरस का विलोम जारस औरस होता है। विकल्प बी जो है सही आंसर है। स्थावर का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? स्थावर का जो है जंगम हो जाएगा। कुछ शब्द है यहाँ पे, जैसे कि सन्यासी का विलोम शब्द क्या होगा? सन्यासी का विलोम शब्द हो जाएगा गृहस्थ। स्थावर का जंगम होता है, सेवक का स्वामी होता है, क्षुद्र का विशाल। क्षुद्र यहाँ पे एक शब्द है जिसका विलोम शब्द जो होता है वो होता है विराशाल, विशाल या विराट। नेक्स्ट है स्थावर का विलोम क्या होगा? स्थावर का जंगम हो जाएगा। आविर्भाव का शब्द का विलोमार्थी शब्द होता है तिरोभाव, ऑप्शन सी। सुसुप्त का विलोम शब्द होगा, सुसुप्त का जो है जागृत हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में से मूर्धनी शब्द के लिए विपरीतार्थक शब्द क्या है? तो मूर्धनी का जो विपरीतार्थक शब्द होगा वो जीवंतता होगा। आविर्भाव शब्द का विलोम तिरोभाव होता है। प्रकट का जो है अप्रकट या गुप्त होता है। उद, उद्भव का जो है अवसान होता है। स्थायी का विलोम अस्थायी होता है। विषाद का हर्ष होता है। तात्कालिक का दूरगामी होता है। दिए गए विकल्पों में से थल का जो है विरुद्धार्थी शब्द कौन सा होगा? थल का जो है जल होगा। आविर्भाव आविर्भूत का सही विलोम शब्द क्या होगा? आविर्भूत का जो है तिरोभूत होगा। तृषा शब्द का सही विलोम क्या है? तृषा का जो है तृप्ति हो जाता है। निम्नलिखित शब्द के विलोम शब्द का चयन की चयन दिए गए विकल्पों में से करें। सत्कार का जो है विलोम हो जाएगा तिरस्कार। किसी का सत्कार करना, किसी का तिरस्कार करना, जस्ट उसका अपोजिट हो जाता है। महान का विपरीतार्थक शब्द क्या होता है? महान का जो है तुच्छ, तुच्छ होता है। तिरसा का तृप्ति होता है, मिर्सा का अमृसा होता है, दिशा का दिशाहीन होता है। सुलभ का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द जो है दुर्लभ होगा।
आविर्भाव आविर्भाव का सही विपरीतार्थक शब्द क्या क्या होगा इसमें? आविर्भाव का तिरोभाव हो जाएगा। ऑप्शन सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से श्वेतांबर का जो है विलोम क्या हो जाएगा? श्वेतांबर का दिगंबर हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प क्रूर का विरुद्धार्थी शब्द होता है? तो क्रूर का जो होता है विरुद्धार्थी दयालु होता है। इकाई का विलोम शब्द होता है, इकाई का विलोम होता है सैक, इसमें दहाई। और कृपण का विलोम शब्द होता है, कृपण का विलोम शब्द जो होता है वो होता है दानी। सुलभ शब्द का विलोम होता है, सुलभ का दुर्लभ होता है। मानवीय शब्द का जो है विलोम क्या होगा? मानवीय शब्द का विलोम जो है दानवीय हो जाएगा। यहाँ पे जो है अलभ्य, अलभ्य जिसे प्राप्त न किया जा सके, और दुष्प्राप्य का जिसे कठिनाई से प्राप्त किया जाए, दुर्दम्य का जिसे कठिनाई से दबाया जाए। निम्नलिखित में से सत्कार का विलोम शब्द है, सत्कार का विलोम हो जाएगा दुत्कार। आर ओ ए आर ओ दो हजार बीस में पूछा गया क्वेश्चन था यूपीएलए में। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मनुज, मनुज का विलोमार्थी है? मनुज का विलोमार्थी हो जाएगा धनुज। निर्माण का विलोम शब्द क्या होगा? निर्माण का ध्वंस हो जाता है। महात्मा शब्द का सही विलोम शब्द क्या होगा? महात्मा का जो है विलोम हो जाएगा दुरात्मा। दुर्जन का सज्जन होता है। दिए गए विकल्पों में से छाया का विरुद्ध विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? छाया का जो है धूप हो जाएगा। गुण का जो है दोष होता है। और दिए गए विकल्पों में से स्तुति शब्द का विपरीतार्थक शब्द कौन सा होगा? स्तुति का निंदा हो जाता है। शाश्वत का विलोम क्षणिक का नश्वर होता है। मृत्यु का जीवन होता है, नश्वर का शाश्वत होता है, मतर्य का अमर होता है। स्तुति का विपरीतार्थक शब्द निंदा होता है, प्रशंसा का विलोम शब्द भी निंदा होता है और अशुभ का विलोम शुभ होता है। अंकुश का ठीक विपरीतार्थक शब्द लिखें तो अंकुश का विपरीतार्थक निरंकुश हो जाता है। उदय का अस्त से वही संबंध है जो संकित का, तो संकित का विलोम जो होता है वो निशंक हो जाता है। साकार का विपरीतार्थक शब्द दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? साकार का विपरीतार्थक निराकार होगा। प्रवृत्ति शब्द का विलोम कौन सा होगा? प्रवृत्ति का विलोम जो है निवृत्ति हो जाता है। सापेक्ष का विलोम शब्द क्या होगा? सापेक्ष का विलोम जो है निरपेक्ष हो जाएगा, ऑप्शन सी। भजन की सभा में धनी और साथ साथ बैठते हैं, तो इसमें जो है धनी और निर्धन जो है इसका धनी का विलोम जो है निर्धन हो जाएगा। सगुण शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? सगुण का विलोम निर्गुण होगा।
ध्वंस शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? ध्वंस का विलोम हो जाएगा निर्माण। संपन्नता का विलोम शब्द कौन सा होगा? संपन्नता का विलोम शब्द निर्धनता हो जाता है। धनी शब्द का विलोम शब्द जो है निर्धन हो जाता है। उसी प्रकार से शाश्वत का जो है क्षणिक हो जा, शाश्वत का विलोम जो होता है क्षणिक हो जाता है। शाश्वत का ऑप्शन सी या डी क्षणिक अभी बताया था। जो चिरंतन शब्द का विलोम शब्द लिखिए, चिरंतन का जो है विलोम नश्वर हो जाएगा, इसमें भी नश्वर हो जाएगा। और चिरं चिरंतन काफी बार पूछा गया है, नश्वर। शाश्वत का जो है क्षणिक हो जाता है, शाश्वत का जो है विलोम क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन सी नश्वर। उन्मीलन शब्द का विलोम क्या होगा? उन्मीलन का विलोम जो है निमीलन हो जाता है। और चिरंतन शब्द के लिए विलोम क्या होगा? नश्वर, क्योंकि ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है। उत्कृष्ट शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? उत्कृष्ट का विलोम निकृष्ट हो जाता है। सजल का विलोम बताइए, सजल का निर्जल हो जाता है। कलसु का विलोम क्या हो जाएगा? कलसु का निष्कलसु हो जाता है। आयात किस शब्द का विपरीतार्थक शब्द है? तो निर्यात का। सार्थक का विपरीतार्थक शब्द क्या है? सार्थक का हो जाएगा निरर्थक। आशा जीवन में प्रकाश का संचार करती है। रेखांकित शब्द का उचित विलोम शब्द बताइए, तो ये हो जाएगा निराशा। आशा का निराशा, शाश्वत का जो है नश्वर हो जाता है। और आमिष का जो है क्या हो जाएगा बताइए? आमिष का जो है निरामिष हो जाएगा विलोम। स्थायी का अस्थायी होता है, नित्य का अनित्य होता है। उसी तरह से कलसु का निष्कलसु हो जाता है, ऑप्शन बी। और सृष्टि का विलोम शब्द क्या है? सृष्टि का जो है प्रलय हो जाएगा। निम्न निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा शब्द सरल शब्द का विलोम शब्द नहीं है? तो ऑप्शन डी निरर्थक। सृष्टि शब्द का विलोम होगा, सृष्टि का जो है प्रलय हो जाता है। विजय के साथ किसी की जो है पराजय जुड़ी रह, जुड़ी रहती है, तो विजय का जो है विपरीतार्थक पराजय हो जाएगा यहाँ पे। स्वर्ग शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? स्वर्ग का नरक हो जाएगा। आस्तिक का विलोम क्या हो जाएगा? आस्तिक का नास्तिक हो जाएगा। वादी का विलोम क्या होगा? वादी का प्रतिवादी हो जाएगा। निवृत्ति शब्द का विलोम क्या होगा? निवृत्ति का प्रवृत्ति हो जाएगा, क्योंकि प्रवृत्ति निवृत्ति, सुव्रत का कुव्रत, सद्व्रति का असदव्रति। निम्नलिखित विकल्पों में से दो शब्दों का जोड़ प्रथमतः द्वितीय दिया गया है, वह जोड़ ज्ञात करें जिसमें कि द्वितीय शब्द का अर्थ प्रथम शब्द के समान न हो। तो इसमें सही आंसर जो है ऑप्शन बी प्रपात का वैजयंती सही शब्द होगा।
पूर्ववर्ती का विलोम शब्द दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? तो ऑप्शन जो है डी परवर्ती। स्वार्थ का विलोम शब्द क्या होगा? स्वार्थ का जो है परमार्थ हो जाता है। सहयोगी का सर्वदा उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? सहयोगी का जो है प्रतियोगी हो जाना चाहिए यहाँ पे, तो सहयोगी का सही विकल्प है प्रतियोगी, ऑप्शन ए सही आंसर है। पाश्चात्य का पौवारत्य हो जाएगा, ऑप्शन ए। गाढ़ा शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? गाढ़ा का जो है पतला हो जाएगा। पाश्चात्य का भी बताया था पौरस्त्य या पौवारत्य हो जाता है। परोक्ष का जो है विलोम शब्द प्रत्यक्ष या फिर अपरोक्ष हो जाएगा। कलह का विलोम, कलह का सुलह से वही संबंध है जो कंटक का, तो कंटक का विलोम क्या हो जाएगा? पुष्प। कंटक का विलोम पुष्प हो जाएगा। कलह का सुलह हो जाता है, कंटक का पुष्प हो जाता है, क्षमा का दंड या क्रोध हो जाता है, कृपा का कोप हो जाता है, दानी का कृपण हो जाता है। कृत्रिम का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? कृत्रिम का जो है प्राकृतिक हो जाता है। प्रत्यक्ष का विलोम क्या हो जाएगा? प्रत्यक्ष का परोक्ष हो जाता है। और प्रच्छन्न शब्द के लिए विलोम है, प्रच्छन्न के लिए प्रतिपन्न हो जाएगा। उत्थान का विलोम शब्द क्या होगा? उत्थान का जो है पतन हो जाएगा। निम्न में से कौन सा विलोम शब्द सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन ए पौराणिक का प्राचीन जो है सुमेलित नहीं है। उत्थान का पतन, प्रस्थान का आगमन और विस्थापन का संस्थापन। नवीन शब्द का विलोम शब्द बताइए। नवीन का विलोम जो है प्राचीन हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में से अनुकूल का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? तो अनुकूल का प्रतिकूल हो जाएगा। कौन सा शब्द नवीन शब्द का विरुद्धार्थी है? तो नवीन का विरुद्धार्थी क्या हो जाएगा यहाँ पे? नवीन का कोई नया है तो उसका क्या हो जाएगा? पुरातन। पुरातन या फिर नवीन का जो है प्राचीन हो जाएगा, पुरातन नहीं, नवीन का प्राचीन हो जाना चाहिए। ऑप्शन सी, नवीन का विरुद्धार्थी प्राचीन होता है। अग्र का विलोम शब्द क्या है? अग्र का जो है पश्च हो जाता है। अग्र का पश्च हो जाता है, नीचे का ऊपर, पूर्व का पश्चिम, आगे का पीछे। अमित शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? अमित का जो है ऑप्शन सी परमित हो जाना चाहिए। आकाश का विलोम शब्द बताइए। आकाश का विलोम पाताल हो जाएगा। पृथ्वी का गगन हो जाएगा, अनर्थ का अर्थ और अनघ का नग हो जाएगा। इसमें अग्र हिस्सा अति भव्य है तो अग्र का जो विलोम क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी पश्च। यूपीएसआई में पूछे गए थर्ड शिफ्ट में 2017 में दिए गए काले अक्षर वाले शब्द का विपरीतार्थक शब्द बताइए। तो इसमें जो अनुकूल का विलोम हो जाएगा प्रतिकूल। गुप्त का विलोम क्या हो जाएगा? गुप्त का हो जाएगा प्रकट। और अर्वाचीन शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? अर्वाचीन का हो जाएगा प्राचीन। अमावस्या घोर अंधकार का प्रतीक है और इसमें जो है तो इसका सी हो जाएगा पूर्णिमा, अमावस्या का विपरीतार्थक। पुरोगामी का विलोम शब्द क्या होगा? पुरोगामी का पश्चिगामी हो जाएगा। अवर का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? अवर का प्रवर हो जाएगा। अनुलोम शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? अनुलोम का प्रतिलोम हो जाता है। और इहलोक का जो है परलोक हो जाएगा। परलोक ऑप्शन जो है सी सही है।
शीर्षस्थ का क्या हो जाएगा? पा, पादस्थ हो जाएगा। स्वतंत्र का परतंत्र हो जाएगा, स्वच्छंद का नियंत्रित हो जाएगा, स्वाधीन का पराधीन हो जाएगा, निरंकुश का अंकुश हो जाएगा, आकाश का पाताल हो जाएगा, लोक का जो है परलोक हो जाएगा, और आगमन का विलोम क्या हो जाएगा? प्रस्थान हो जाएगा। और कौन सा शब्द अनुकूल का विलोम शब्द है? तो अनुकूल का विलोम प्रतिकूल हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है प्राची शब्द का विपरीतार्थक है, प्राची का जो है प्रतीची हो जाएगा। यूपीआरओ ARO री एग्जाम में पूछा गया था, प्राची का विपरीतार्थक प्रतीची हो जाएगा। नेक्स्ट है कौन सा शब्द ऐहिक शब्द का विलोम है? तो ऐहिक का विलोम जो है यहाँ पे पारलौकिक हो जाएगा, ऑप्शन सी। आगमन का प्रस्थान, आदान का प्रदान, महान का तुच्छ। प्राची पूरब होता है, प्रतीची का पश्चिम होता है अर्थ, उदीची का उत्तर और अवाची का दक्षिण होता है, नवीन का प्राचीन होता है। घृणा शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? घृणा का प्रेम हो जाएगा। उसी प्रकार नफरत का मोहब्बत, प्रताड़ना का प्यार, हिंसा का अहिंसा। तिमिर का प्रकाश होता है, परोक्ष का प्रत्यक्ष अपरोक्ष होता है, प्रवर का अवर होता है, प्रचुर का अल्प होता है। यहाँ पे जो है अप्रीतम का शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? अप्रीतम शब्द का विलोम जो है बेजोड़ हो जाएगा सा, और ये स्वाधीनता का जो है पराधीन हो जाएगा, ऑप्शन सी। उसी प्रकार अमृत शब्द का वही शब्द है जो अतरंग का क्या हो जाएगा? अतरंग का जो है बहिरंग हो जाएगा यहाँ पे, और योग का जो है भोग हो जाएगा। विलोम शब्द अमृत का विष हो जाता है, ऐश्वर्य का अनैश्वर्य, अधम का उत्तम, आमिष का निरामिष हो जाएगा। अंतर्मुखी का जो है बहिर्मुखी हो जाएगा। आध्यात्म आध्यात्मिक का जो है यहाँ पे भौतिक हो जाएगा। आभ्यंतर का जो है बाह्य हो जाएगा। मौन का जो है यहाँ पे मुखरता हो जाएगा। गाय का जो है यहाँ पे बैल हो जाएगा। बंधन का जो है यहाँ पे मुक्त हो जाएगा। भैंस का भैंसा होता है, सिंह का सिंहनी, बिल्ली का बिलौटा, अल्पज्ञ का जो है बहुक्य होता है, निर्मल निर्मल का विलोम जो है मलिन होता है। एकल का विलोम शब्द है यहाँ पे, एकल का बहुल हो जाना चाहिए, ऑप्शन डी सही है, एकल का बहुल होगा यहाँ पे।
निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तिक्त का विलोमार्थी है? तो तिक्त का विलोम हो जाएगा यहाँ पे मीठा, और कुशाग्र का विलोम जो हो जाएगा वो मंद हो जाएगा, ऊंच का नीच हो जाएगा, निम्न का श्रेष्ठ, अंचल या गंभीर का चंचल हो जाएगा, तीक्ष्ण का जो है विलोम मंद हो जाएगा, कर्कश का मधुर हो, मधुर हो जाएगा। उसी प्रकार जो है गति का विलोम क्या हो जाएगा? मंद हो जाएगा। उसी प्रकार उम्मीद का जो है मायूसी हो जाएगा, अपव्यय का जो है यहाँ पे मितव्यय हो जाएगा, गौरव का लांघव हो जाएगा। उसी प्रकार जो है नकल का क्या हो जाएगा? नकल का मूल हो जाएगा। ग्रस्त का विलोम क्या हो जाएगा? मुक्त हो जाएगा। ग्रस्त का विपरीतार्थक शब्द है मुक्त हो जाएगा, और अमर का शब्द जो है मतर्य हो जाएगा। खंडन का विलोम क्या हो जाएगा? मंडन हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हमने विलोम शब्द देखे सेकंड क्लास में, नेक्स्ट क्लास में जल्द मिलते हैं। तो आप लोग इसको दो से तीन बार रीड कीजिए। धन्यवाद।